Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy में। Now wifistudy is a part of Unacademy group. Friends, दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हो और मैं Deepak Tirthyani एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया, शानदार और धमाकेदार सेशन लेकर गाइस, जो कि सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स, चाहे आप तैयारी ntpc cbt 2 के लिए कर रहे हो, चाहे आप तैयारी railway के किसी भी एग्जाम के लिए यानी group d के लिए आगे अपकमिंग आने वाली वैकेंसी एलपी आरपीएफ के लिए या फिर SSC के किसी या स्टेट लेवल के किसी भी पुलिस के एग्जाम के लिए दोस्तों आप तैयारी कर रहे हैं, तो रैंकिंग एक ऐसा चैप्टर है जो हमेशा से ही एग्जाम में आता है। तो सभी लोग फटाफट से आ जाएंगे, जुड़ जाएंगे और सभी लोग एक बार थम्स अप कर देंगे। भाई साहब सभी लोग सभी लोग एक बार थम्स अप कर देंगे, बढ़िया तरीके से एक बार थम्स अप कर देंगे। बहुत मजा आने वाला है इस सेशन के अंदर, क्योंकि कल हम लोगों ने कंसेप्ट पढ़े थे, कंसेप्ट के साथ साथ हमने चीजें देखी थी जहां जहां पर गलतियां हो सकती थी, आपको मैक्सिमम और मिनिमम निकालने में काफी दिक्कतें हो रही थी। आज हम इंटरचेंज वाली चीजें भी पढ़ेंगे और ढेर सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो चलिए भाई साहब शुरुआत करते हैं सेशन की, ठीक है। चलिए आगे बढ़ाते हैं रैंकिंग सेशन को, शुरुआत करेंगे एक मोटिवेशनल कोट के साथ में। देखिए क्या कहा गया है, मंजिलें उन्हें नहीं मिलती जिनके ख्वाब बड़े होते हैं। हालांकि देखना भी जरूरी है उनको पूरा करने के लिए, लेकिन मंजिलें उन्हें नहीं मिलती जिनके ख्वाब बड़े होते हैं। अरे मंजिलें तो उन्हें मिलती हैं जो जिद पर अड़े होते हैं कि यस मैं मेहनत करूंगा और मैं डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट अपनी सक्सेस को खुद अचीव करूंगा अपने तरीके से। ये होनी चाहिए काबिलियत दोस्तों। आपको पता है कि आपके कौन से टॉपिक ऐसे हैं जो वीक हैं, कौन से टॉपिक ऐसे हैं जिन पर आपको काम करने की आवश्यकता है। सुबह आठ बजे आज से हमने क्लास ली, इतनी जबरदस्त बेहतरीन क्लास रही दोस्तों। लॉजिकल reasoning आप लोगों ने पढ़ी सुबह सुबह आठ बजे। सुबह आठ बजे आपने लॉजिकल reasoning की क्लास ली Unacademy लर्निंग ऐप पर, जो कि डेली बेसिस पर चालू हुई है, ठीक है। हम लॉजिकल reasoning को जड़ से खत्म कर देंगे। इधर से हम लोग टॉपिक वाइज वर्बल पढ़ रहे हैं ताकि फिर बाद में इनको कंप्लीट करने के बाद में बेहतरीन तरीके से हम लोग तैयारी कर पाए मॉक टेस्ट के रूप में। तो दीपक कुमार तीर्थयानी के नाम से जो ऑफिशियल अपना टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम ग्रुप सब कुछ है, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। Deepak Sir reasoning ऑफिशियल, ठीक है, Deepak Sir reasoning ऑफिशियल के नाम से जो टेलीग्राम ग्रुप है इसे सभी लोग ज्वाइन कर लें, क्योंकि आज मैं हंड्रेड क्वेश्चंस की आपको एक सॉल्यूशन मतलब पीडीएफ देने वाला हूं जिसको आप लोगों को सॉल्व करना है कल तक, ठीक है। उसको आप लोगों को यहीं पर दिया जाएगा, आप लोग इसे ज्वाइन जरूर कर लें गाइस, ठीक है। इसके अलावा क्लासेस का शेड्यूल दोस्तों कुछ इस तरीके से रहता है, जिसको नहीं पता है वो देख ले। सुबह आठ बजे हमने चालू किया है लॉजिकल reasoning, क्या चालू किया है? लॉजिकल reasoning हमने चालू किया है। तो आप लोग Unacademy लर्निंग ऐप पर इस क्लास को जरूर ले लीजिए, नहीं ली है तो इसकी पीडीएफ डाउनलोड करके क्वेश्चंस को देख लें, रूल्स को देख लें, मेथड्स जो सिखाए हैं उसको देख लें। अभी हम लोग ये क्लास डिस्कस कर रहे हैं रैंकिंग के लिए, लेकिन अब इस रैंकिंग से रिलेटेड आप आज करने वाले हो 50 प्लस क्वेश्चंस। 50 प्लस क्वेश्चन करोगे दोपहर 12 बजे, और वो सारे प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन हैं जो आपके group d, ntpc वगैरह में आए हुए हैं, तो उन क्वेश्चंस को भी जरूर देखेंगे हम लोग दोपहर 12 बजे Unacademy लर्निंग ऐप पर, जो कि डेली बेसिस पर होती है। 4 बजे हम लोग मॉक टेस्ट डिस्कस कर रहे हैं जीडी के लिए यूट्यूब पर। रात को 8 बजे पेड क्लास होती है और 9 बजे होता है सुपर मॉक टेस्ट। 50 से 60 क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये हमारा टारगेट होता है Unacademy पर। ये हमारी डेली क्लासेस का शेड्यूल रहने वाला है, ठीक है। तो Unacademy पर आप लोग दीपू टेन कोड लाकर बिल्कुल बेसिक से आप लोग इस सब्सक्रिप्शन को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको सभी टीचर्स की सभी क्लासेस मिलेगी। 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन जो आपको तीन सौ पच्चीस रुपए पर मंथ में दिख रहा है, इसको आप लोग 10% डिस्काउंट के साथ, साथ ही साथ छिहत्तर परसेंट ऑफ आपको मिल जाएगा। 76% का ऑफ आपको मिल रहा है सब्सक्रिप्शन पर। तो कैसे ज्वाइन करना है, Unacademy लर्निंग ऐप पर सबसे पहले मुझे सर्च करें, फॉलो कर लें। फॉलो करने के बाद फॉलोइंग लिखा हुआ आ जाएगा और उसके बाद में आप लोग सी ऑल पर जाकर सारे बैचेस देख सकते हैं। आप जाएंगे गेट सब्सक्रिप्शन पर, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाकर आप लोग जब क्लिक करेंगे तो विंडो ओपन होगी इस तरीके से। उसमें वो पूछेगा add a referral code, add a referral code आप लोग लगाएंगे यानी दीपू टेन। जैसे ही आपने दीपू टेन कोड लगाया और उसे आप अप्लाई कर दीजिए, बस पेमेंट आप किसी भी मोड से कर देना और उसके बाद सभी सब्जेक्ट की सभी क्लासेस मिल जाएगी। 15 तारीख से नया बैच स्टार्ट होने जा रहा है सभी टीचर्स का, ठीक है भाई। तो ये जानकारी आप सभी लोगों के लिए। चलिए शुरुआत करते हैं रैंकिंग चैप्टर की। और पहला क्वेश्चन समझने से पहले आप ये समझ लीजिए कि रैंकिंग टॉपिक के अंदर मोस्टली आपको इन्हीं क्वेश्चंस को पढ़ना है। आपने टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कल पढ़ लिया बढ़िया तरीके से, आपने मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट मैंने कल आपको समझा दिया, मिनिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आपको समझा दिया, ठीक है। पोजीशन ऑफ पर्सन आपने समझ लिया। इस कंसेप्ट को हम लोग आज समझेंगे सबसे पहले, ठीक है, इंटरचेंजिंग ऑफ पोजीशन क्वेश्चन के माध्यम से, और फिर इसकी प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। तो बेसिक कंसेप्ट दोस्तों ये कहते हैं, रैंकिंग टॉपिक के बेसिक कंसेप्ट दोस्तों ये कहते हैं कि इनमें से कोई सा भी वर्ड आ जाए ना आपके पास, इनमें से कोई सा भी वर्ड आ जाए, लेफ्ट, Starting, top, ahead, before, इन सबका मतलब लेफ्ट होता है। इन सबका मतलब होता ही क्या है? लेफ्ट, बायां इन सबका मतलब होता है, ठीक है। और अगर आपको दे दिया राइट, राइट दे दिया, लास्ट दे दिया, बॉटम दे दिया, बिहाइंड दे दिया, आफ्टर दे दिया, तो इन सबका मतलब होता है राइट, दायां। क्या इन सभी बच्चों को पता है? यहां पर मौजूद जितने भी बच्चे हैं, क्या उन सभी को पता है इसके बारे में? सभी लोग फटाफट से बता दो। बायां, प्रारंभ, ऊपर, आगे, पहले, सबका मतलब लेफ्ट होता है रैंकिंग में। राइट, अंतिम, बॉटम, बिहाइंड, आफ्टर, सबका मतलब क्या होता है? राइट होता है, दायां होता है, ठीक है, रैंकिंग में। तो वेरी गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से, जल्दी से बताएंगे। छत्तीस लड़कों की कक्षा है, उसमें अमित की रैंक, ये रहा अमित, अमित की रैंक ऊपर से यानी कि टॉप से, और टॉप को मैंने क्या बोला, जब भी आपको बोला जाएगा टॉप से, आगे से, बिफोर, पहले से, स्टार्टिंग से, सबका मतलब बायां है। टॉप से रैंक है फोर्टीन, तो फटाफट से बॉटम से रैंक बता दो, पेन भी चलाने की जरूरत नहीं है वास्तव में देखा जाए तो, क्योंकि टोटल तो आपको कितना दे रखा है, छत्तीस लोग दे रखे हैं ना, टोटल आपको दे रखे हैं छत्तीस लोग हैं। तो भाई साहब टोटल इक्वल टू आप लोग जानते हैं left plus right minus one. ये फॉर्मूला कब लगाते हैं, जब एक व्यक्ति की रैंक दे रखी होती है। तो टोटल की ये है छत्तीस, लेफ्ट से रैंक कितनी है फोर्टीन, राइट से रैंक हमें फाइंड करनी है, फोर्टीन माइनस वन कितना हो जाएगा thirteen, thirty six minus thirteen equal to right, तो राइट से रैंक कितनी हो गई ट्वेंटी थ्री। गाइस देखना राइट से रैंक कितनी हो गई भाई साहब, जल्दी से बता दो फटाफट से, क्या रैंक आ गई? Twenty three is the correct answer. बहुत बढ़िया, लाजवाब। आज आपको मैं पहले ही बता दूं, हम स्पीड पे खेल रहे हैं, ठीक है ना। तो पेन और पेपर ले लो और पूरा बढ़िया तरीके से पूरी कंसंट्रेशन पावर के साथ बैठ जाओ। जो रजाइयों में घुसकर पढ़ रहे हैं या फिर आलस होके पलंग पे पढ़ रहे हैं ना, भाई साहब फटाफट से टेबल चेयर पे बैठ जाओ और आ जाओ तुरंत प्रभाव से, जल्दी से, ठीक है ना। जल्दी से देख लो, अब करिए प्रश्न को। अनुज बाएं से तेरहवें स्थान पर है, धीरज दाएं से सत्रहवें स्थान पर है। इस पंक्ति में अनुज दाएं से अगर ग्यारहवें स्थान पर है तो बाएं से धीरज का स्थान क्या होगा? बहुत ही बढ़िया प्रश्न, बनाइए।
चलिए बनाइए, देखिएगा फटाफट से देखिएगा यहाँ पर क्या बना हुआ है। लड़कों की एक पंक्ति में अनुज बाएं से तेरहवें स्थान पर है। भाई साहब लड़कों की एक पंक्ति में अनुज के लिए बोला, ये रहा अनुज, ठीक है। अनुज के लिए क्या बोला गया है, लड़कों की एक पंक्ति में अनुज के लिए बोला गया है कि अनुज तो बाएं से तेरह नंबर पर है, थर्टींथ पर है, है ना। और धीरज के लिए बोला गया है कि धीरज धीरज दाएं से सत्रहवें स्थान पर है। अनुज तो बाएं से तेरह स्थान पर है, धीरज दाएं से सत्रहवें स्थान पर है। यदि पंक्ति में अनुज दाएं से ग्यारहवें स्थान पर आ जाता है, यदि पंक्ति में अनुज दाएं से कौन से स्थान पर आ जाता है, इलेवेंथ स्थान पे, ग्यारहवें स्थान पर आ जाता है, ठीक है, अनुज के लिए बोला है, अनुज दाएं से ग्यारहवें स्थान पर आ जाता है। भाई साहब अब आप देखिए एक बात बताओ, एक व्यक्ति अनुज ऐसा आ गया जिसका बाएं से स्थान भी है दाएं से स्थान भी है, तो सबसे पहले तो आप टोटल निकालोगे कि टोटल कितने लोग हैं। टोटल आपने निकाल लिया, कितना आ गया, तेरह प्लस ग्यारह माइनस एक, ठीक है, टोटल की वैल्यू आपके पास में आ गई तेईस। टोटल की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, तेईस आ गई। अब टोटल तेईस लोग हैं, पर उसने टोटल थोड़ी पूछा है, उसने पूछा है बाएं से धीरज का स्थान कितना है, बाएं से धीरज का स्थान कितना है। तो क्या प्रॉब्लम है भाई साहब, सोल्व कर लेंगे ना। वही total equal to left plus right minus one. Total की वैल्यू ट्वेंटी थ्री दे रखी है, लेफ्ट से पोजीशन पूछ रहा है धीरज की, राइट से पोजीशन दे रखी है सत्रह माइनस एक, सत्रह में से एक गया तो सोलह, तो लेफ्ट से पोजीशन कितनी आ गई, ट्वेंटी थ्री माइनस सोलह इक्वल टू कितना आ गया, सेवन। ट्वेंटी थ्री माइनस सोलह इक्वल टू कितना आ गया, जल्दी से बता दो भाई साहब, तुरंत प्रभाव से बता देंगे फटाफट से, क्या आएगा, seventh is the correct answer. Next अगला प्रश्न, टेलीग्राम ग्रुप ग्रुप जो है वो चैट बॉक्स में पिन कर दिया है दोस्तों आपको, है ना, लिंक आपका पिन कर दिया गया है, आप चाहें तो चैट बॉक्स से डायरेक्टली लिंक पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, कोई आपत्ति नहीं है। चलिए फटाफट से जल्दी से बनाएंगे तुरंत प्रभाव से। उत्तर की ओर उन्मुख लड़कों की एक पंक्ति में सुधीर बाएं से पंद्रहवें स्थान पर है। ये रहा सुधीर, वो बाएं से पंद्रह स्थान पर, फिफ्टींथ नंबर पर। यदि उस लड़के को चार स्थान दाएं ओर सरका दिया आपने, बाएं से पंद्रह पर था, अब दाईं ओर पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, दाईं ओर सरका दिया आपने सुधीर को। सुधीर इस जगह पर था, पर तुमने दाईं ओर चौथे स्थान पर सरका दिया भाई साहब, तो पंद्रह और चार कितना हो गया, उन्नीस। तो लेफ्ट से नाइनटीन्थ नंबर पर आ गया सुधीर, है ना। दाईं ओर सरका दिया, चार स्थान दाईं ओर सरका दिया, तो पंक्ति में, अच्छा दाएं से है क्या, सॉरी, हाँ तो लेफ्ट से तो उन्नीसवें पे आ गया, लेफ्ट से तो कितने पे आ गया वो उन्नीसवें पे, और दाएं से है वो इक्कीसवें पे, है ना। तो पंक्ति के दाएं अंत से वो इक्कीसवां हो जाता है। तो टोटल कितने लड़के हैं ये पूछा है, बस खत्म हो गई पिक्चर। एक व्यक्ति जिसकी नई पोजीशन हमें पता है बाएं से उन्नीस और दाएं से इक्कीस, total equal to left plus right minus one, एकदम गोली की स्पीड से आना चाहिए भाई साहब। आंसर कितना आ गया, thirty nine is the correct answer. ये लीजिए, बहुत बढ़िया, एकदम बढ़िया तरीके से जल्दी जल्दी से करो भाई साहब। अब आएगा असली मजा। अगर व्यक्ति उत्तर की तरफ देखता है तो ये लेफ्ट होता है और ये वाला राइट होता है, पर जब व्यक्ति नीचे की तरफ देखता है, दक्षिण में देखता है, तो ये नाखून वाला पोर्शन इस बार इधर आ रहा है, तो ये लेफ्ट हो जाता है और ये राइट होता है। तो उसने यही बोला है कि दक्षिण की ओर उन्मुख लड़कियों की एक पंक्ति में सोफिया बाएं से, तो इस बार बायां इधर से बनेगा, लेफ्ट किधर से बनेगा, इधर से। तो देखना भाई साहब इधर साउथ में देख रहे हैं और सोफिया के लिए बोला है सोफिया बाएं से दसवें और विक्टोरिया दाएं से पंद्रह पंद्रह पर है। सोफिया बाएं से तो दसवें, सोफिया बाएं से दसवां और विक्टोरिया दाएं से, दाएं से कौन से नंबर पर है, दाएं से पंद्रहवां स्थान। यदि वे स्थान आपस में बदल लेते हैं, देखना इधर ध्यान से, यदि वे अपना स्थान आपस में बदल लेते हैं, पोजीशन इंटरचेंज कर रहे हैं, यदि वे अपना स्थान आपस में बदल लेते हैं, यानी विक्टोरिया की जगह तो आ गई सोफिया और सोफिया की जगह आ गई विक्टोरिया, अपना स्थान बदल लेते हैं, तो सोफिया बाएं से, सोफिया यानी बायां, क्योंकि साउथ में देख रहे हैं ना तो बायां इधर है, तो सोफिया बाएं से ट्वेंटी फोर्थ पर आ जाती है। भाई साहब यही क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूं, और जिसकी नई पोजीशन दे रखी होती है ना उसी को टारगेट करना होता है, हमेशा याद रखो। नया स्थान किसका दिया है? सोफिया का। सोफिया का बाएं से नया स्थान 24 हो जाता है। सोफिया किसकी जगह बैठी है? विक्टोरिया की जगह। विक्टोरिया का दाएं से स्थान कितना था? 15। विक्टोरिया का दाएं से स्थान कितना था? 15। तो वो स्थान अब सोफिया का हो जाएगा, क्योंकि सोफिया आ गई ना उसकी जगह। तो एक नया व्यक्ति सोफिया जिसकी नई पोजीशन दे रखी है, यहां से ये और यहां से ये, तो यहां से हम टोटल निकाल सकते हैं, क्या आ जाएगा? Left plus right minus one, answer आ गया पंद्रह प्लस चौबीस माइनस एक। तुरंत प्रभाव से बता दो उनतालीस माइनस एक, और दोस्तों इसका आंसर कितना आ गया आपके पास में? अड़तीस, thirty eight is the correct. सभी लोग जल्दी से एक बार थम्स अप कर देंगे, फटाफट से थम्स अप कर देंगे भाई साहब, जल्दी से थम्स अप कर देंगे और जल्दी से बता देंगे इस प्रश्न का आंसर क्या बनने वाला है। रैंकिंग का प्रश्न आएगा ना, फोड़ देंगे उसको, ठीक है ना, क्योंकि इसके बाद अब बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हम लोग पढ़ने वाले हैं यहाँ पर। मैं आपको बता दूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, कल जो टॉपिक आप लोग स्टार्ट करने वाले हो ना, उस टॉपिक का नाम है ब्लड रिलेशन है, जिसमें सबको डर लगता है, है ना। ब्लड रिलेशन हम लोग पढ़ेंगे 10 बजे वाली क्लास में, और फिर 12 बजे करेंगे शानदार जबरदस्त क्वेश्चंस, ब्लड रिलेशन के क्वेश्चंस करेंगे, बेहतरीन तरीके से प्रश्न करेंगे ब्लड रिलेशन के, कम से कम 30 से 35 प्रश्न करेंगे बढ़िया तरीके से 12 बजे वाली क्लास में। कल का डेट बता देता हूं, 15 दिसंबर का दिन। ये तो यूट्यूब पर पहले ही बता दूं ताकि आप लोग ये ना करें कि फिर ब्लड रिलेशन वाला टॉपिक छोड़ दें। कल चलेगा ब्लड रिलेशन सुबह 10 बजे यूट्यूब क्लास में, फिर दोपहर 12 बजे 15 दिसंबर का दिन है, तो भाई साहब आप लोग करोगे ब्लड रिलेशन टॉपिक के 30 क्वेश्चन या Unacademy पर करोगे सिलोज्म टॉपिक के 100 क्वेश्चन, 100 सिलोज्म क्वेश्चन। ये Unacademy का शेड्यूल है 12 2 5 कल का, 12 2 5, 8 बजे तो लॉजिकल reasoning जो सुबह चल रही है वो चल ही रही है। बात समझ में आ गई? सभी लोग थम्स अप कर देना, फटाफट से कर देना भाई साहब, कोई बफर नहीं है यार। चलिए बनाइए बनाइए बनाइए, जल्दी से बनाइए, क्या आंसर आएगा? 26 आंसर आ रहा है, यहां पर देखना इधर। एक कक्षा में 90 विद्यार्थी हैं भाई साहब, टोटल स्टूडेंट कितने हैं दोस्तों जल्दी से बता देंगे। टोटल स्टूडेंट कितने दे रखे हैं? टोटल स्टूडेंट 90 दे रखे हैं भाई साहब आपको, और इनको किसमें डिवाइड करना है? दो अनुपात एक। अरे दो अनुपात एक यानी दो और एक कितना होता है? तीन। नब्बे में भाग दे देंगे, तीन का आएगा तीस, तो एक भाग अगर तीस हो गया, एक भाग अगर आपका कितना हो गया तीस, तो दो भाग कितना हो गया साठ, ये हो गया दो अनुपात एक। ये आपने दो अनुपात एक में विभाजित कर लिया, किसको? इधर तो आ गई गर्ल्स, यहां तो हैं गर्ल्स और इधर हैं बॉयज, ठीक है। गर्ल्स और बॉयज को आपने डिवाइड कर दिया, साठ तो हैं गर्ल्स, तीस हैं बॉयज। अब आपके सामने क्वेश्चन ये दिया है कि रोनी एक लड़का है भाई साहब, रोनी कौन है? रोनी एक लड़का है यानी मेल है भाई, रोनी एक लड़का है और वो टॉप से फोर्टीन्थ नंबर पर उसकी रैंक है। अब आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ, रोनी एक लड़का है, फोर्टीन्थ नंबर पर उसकी रैंक है। यदि रोनी से आगे दस लड़कियां हैं, अगर रोनी फोर्टीन्थ पर है तो तेरह लोग उससे पहले आएंगे, रोनी से पहले तेरह लोग होंगे, लेकिन दस के लिए तो बोल दिया कि दस तो गर्ल्स हैं, तो इसका मतलब तीन बॉयज होंगे ना इससे पहले। रोनी से पहले होंगे तीन बॉयज, एक रोनी खुद हो गया बॉय, तो टोटल हो गए चार बॉय, चार बॉय यहां तक आ गए। तो उसके बाद कितने बॉयज होंगे भाई साहब? तीस में से चार घटा दो तो छब्बीस बॉयज बाद में होंगे ना रोनी के। रोनी के बाद में कितने बॉयज होंगे? छब्बीस बॉयज होंगे। बस वो यही पूछ रहा था कि रोनी के बाद कितने लड़के हैं, तो रोनी के बाद छब्बीस बॉयज हैं। सभी लोग थम्स अप कर देंगे। रोनी के बाद कितने लड़के हैं? छब्बीस लड़के हैं। चलिएगा नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। एक कक्षा में बावन छात्र हैं, उनमें से कुछ ने परीक्षा उत्तीर्ण कर ली और अन्य अनुत्तीर्ण हो गए। भाई साहब कितने छात्र थे? बावन छात्र, उनमें से कुछ ने परीक्षा उत्तीर्ण की, अन्य अनुत्तीर्ण हो गए। उत्तीर्ण होने वाले भाई साहब यहां से क्वेश्चन चालू होगा, उत्तीर्ण होने वाले छात्रों में टोटल पास होने वाले स्टूडेंट्स जो हैं, टोटल पास होने वाले, हमें नहीं पता कितने हैं, पर टोटल पास होने वाले स्टूडेंट में जो रोमी है, रोमी, ठीक है, रोमी का शीर्ष से स्थान है अट्ठारह, एटीन्थ, ठीक है, और नीचे से स्थान, बॉटम से स्थान कितना है? बॉटम से स्थान है पच्चीस, ट्वेंटी फिफ्थ। तो शीर्ष से स्थान अट्ठारह है, बॉटम से स्थान पच्चीस है, तो टोटल पास होने वाले कितने हैं?
टोटल पास होने वाले 18 प्लस 25 यानी ऊपर से प्लस नीचे से माइनस एक, ठीक है। तो टोटल पास होने वाले आ गए आपके पास 18 प्लस 25, ये आपके पास में हो गया तियालीस माइनस एक बयालीस, यानी टोटल पास होने वाले बयालीस है। तो टोटल फेल होने वाले कितने? टोटल फेल बराबर टोटल माइनस टोटल पास, तो टोटल यानी बावन, पास हुए हैं बयालीस, तो फेल कितने हुए हैं भाई साहब जल्दी से बता दो, फेल कितने हुए हैं, कितने छात्र अनुत्तीर्ण हुए हैं? दस छात्र अनुत्तीर्ण हुए। कितने छात्र अनुत्तीर्ण हुए? दस छात्र अनुत्तीर्ण हुए। अरे कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, फटाफट से थम्स अप करके बता दो पहली बार कि यस सर कर सकते हैं एकदम। तो थोड़ा सा मजा लें, अब थोड़ी सी स्पीड बढ़ाएं एकदम। देखिएगा इधर, लड़कियों की एक पंक्ति में कल्पना का क्रम बाएं से छठा व पद्मिनी का क्रम दाएं से पांचवा है। जब वे आपस में बदलते हैं, अपना क्रम बदलते हैं। देखिए क्रम बदलने वाला प्रश्न देखना, मैं अब डायरेक्ट करूंगा इसको, पहले एक बार कंसेप्ट समझा देता हूं फिर मैं डायरेक्ट करूंगा। लड़कियों की एक पंक्ति है जिसमें कल्पना यहां पर, भाई साहब पद्मनी यहां पर है ना, कल्पना का क्रम बाएं से है छठा, पद्मनी का क्रम दाएं से है पांचवा, ठीक है। अब बोल दिया कि इन्होंने आपस में अपना क्रम बदल लिया, यानी इस जगह तो आ गई कल्पना की जगह तो आ गई पद्मनी, और पद्मनी की जगह आ गई कल्पना। अब नया स्थान किसका दिया है, तो कल्पना का क्रम बाएं से तेरह हो जाता है। भाई साहब नया स्थान दिया है कल्पना का, ठीक है, ऐसे बना लो स्टार, ठीक है। नया क्रम किसका दिया है, कल्पना का, कितना है लेफ्ट से तेरह, थर्टीन। नया क्रम जिसका देता है उसी को देखते हैं भाई साहब, वो किसकी जगह बैठा है, पद्मनी की जगह, और पद्मनी का दाएं से स्थान कितना था, पांच। तो एक व्यक्ति कल्पना ऐसी आ गई जिसका लेफ्ट और राइट दोनों का क्रम दे रखा है, तेरह प्लस पांच, ठीक है, तेरह प्लस पांच कितना हो गया, अट्ठारह माइनस एक, ठीक है। तो पहले तो टोटल निकाल लिया, तेरह प्लस पांच माइनस एक कितना आ गया, सत्रह। तो टोटल तो तुम्हारे पास में आ गया सत्रह, कि टोटल सत्रह लोग हैं। अब पूछा क्या है उसने, पद्मनी का दाएं से नया क्रम बताओ भाई साहब। भाई साहब पद्मनी ये जो है ना पद्मनी, उसका दाएं से नया क्रम बताओ। पद्मनी किसकी जगह बैठी है, कल्पना की जगह, तो पद्मनी का बाएं से स्थान तो छह है, पद्मनी किसकी जगह बैठी है? कल्पना की जगह बैठी है। कल्पना का बाएं से स्थान था छह, तो वो स्थान अब इसका हो जाएगा। तो भाई साहब देखना इधर, पद्मनी का दाएं से स्थान निकालना है, टोटल इक्वल टू होता है वही left plus right minus one. Total आ गया तो हमारे पास में सत्रह, बाएं से स्थान छह दे रखा है, पद्मनी का दाएं से स्थान निकालना है तो ये लो आर मान लिया माइनस वन, पांच इधर चला जाएगा, ठीक है, तो आर की वैल्यू आ जाएगी सत्रह माइनस पांच बराबर बारह, ठीक है। कितना आ गया भाई साहब जल्दी से बता दो, बारह is the correct answer, twelve is the correct answer. Padmini का दाएं से नया क्रम जो है ट्वेल्व है। चलिए, एक कक्षा में सूरज का स्थान ऊपर से तीस, मदन का स्थान नीचे से बारह है। अगर सूरज और मदन के बीच में आठ लड़के हों तो कम से कम लड़कों की संख्या। अरे भाई साहब मिनिमम पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है? मिनिमम। तो मिनिमम का तो फॉर्मूला पढ़ा है ना तुमने, लेफ्ट प्लस राइट, अभी कल ही तो सिखाया है तुम्हें, है left plus right minus mid minus two, लेकिन ये भी सिखाया था कि कहां पर वैलिड होगा और कहां पर नहीं होगा, है ना। तो देखना इधर ऊपर से तीस यानी कि लेफ्ट, राइट से बारह, माइनस एट माइनस टू, कम से कम लड़के, मिनिमम लड़के कितने बैठे हैं, तीस और बारह बयालीस माइनस दस, बिल्कुल आ गया बत्तीस। बत्तीस लोगों में दोनों रैंक गिन सकते हो, तीस भी गिन सकते हो, बारह भी गिन सकते हो। तो क्वेश्चन वैलिड है और आपका आंसर आ चुका है बत्तीस, thirty two is the correct answer. मजा आ गया भाई साहब। अरे भाई साहब अधिक से अधिक लड़के पूछे हैं प्रश्न में, क्या पूछे हैं? अधिक से अधिक, मैक्सिमम लोग। तो मैक्सिमम का फॉर्मूला भी आता है तुम्हें, अधिकतम का फॉर्मूला आता है अच्छे से। क्या था अधिकतम का formula? Left plus right plus mid, है ना, ये फॉर्मूला पढ़ा था आपने, left plus right plus mid. तो ऊपर से स्थान कितना है चालीस, मनोज का नीचे से स्थान अट्ठारह, बीच में कितने लोग हैं, दस लोग हैं, जोड़ दो भाई साहब, कितना आ गया सिक्सटी एट। ये लीजिए, उड़ा दोगे ऐसे प्रश्न तो आप, है कि नहीं? तो चलो फिर जल्दी से दिल से लाइक कर दो एक बार सेशन को और शेयर कर दो, फटाफट से शेयर कर दो यार, तुरंत प्रभाव से शेयर कर देंगे और दिल से लाइक कर देंगे और फटाफट से जवाब दे देंगे भाई साहब क्या बनने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर। टेलीग्राम ग्रुप पिन कर दिया है मेरे भाइयों, आज सौ क्वेश्चन की पीडीएफ दूंगा, उसको सोल्व कर लेना कल तक के लिए, बस एक दिन का समय होगा, क्योंकि कल तो फिर आपको बहुत सारी सेशंस की पीडीएफ मिलेगी। कल इनपुट आउटपुट भी होने वाला है, कल ब्लड रिलेशन भी होने वाला है, सुबह लॉजिकल reasoning की क्लास भी है, शाम को सिलोज्म की क्लास भी है। तो भाई साहब कल का पूरा दिन आपका reasoning के नाम रहने वाला है, क्योंकि आप एक ही दिन में सारी चीजें बढ़िया तरीके से सीखने वाले हो, ठीक है।
इक्कीस आंसर आ रहा है अब इसका, इस प्रश्न का काफी सारे लोग आंसर दे रहे हैं, इक्कीस आंसर दे। चलिए देखते हैं, ठीक है, काफी सारे लोगों का आंसर आ रहा है, कोई बात नहीं। चलिए देखिए इधर, एक कक्षा में ए का स्थान ऊपर से सातवां है, बी का स्थान नीचे से चौथा है। अगर ए और बी के बीच में दस लड़के हैं तो लड़कों की संख्या बताओ। भाई साहब ये लो, एक कक्षा है, देखना इधर, ऊपर से स्थान ए का स्थान दिया है टॉप से सेवन, है ना, बी का स्थान नीचे से दिया है, कितना दिया है, बी का स्थान नीचे से फोर्थ। तब आप खुद देख लो भाई साहब, क्रॉस तो करा ही नहीं सकते हो इनको, वरना दस लोग तो गिन ही नहीं पाओगे। अगर आपने इनको ओवरलैप करा दिया तो भाई साहब दस लोग तो गिन ही नहीं पाओगे, तो इसका मतलब सेपरेट वाला केस बनेगा। जब सेपरेट वाला केस बनेगा तो मैक्सिमम निकालोगे कि मैक्सिमम कितने लोग हैं, और मैक्सिमम कितने आएंगे, सात प्लस दस प्लस चार, अलग अलग पोजीशन ले लो भाई साहब, कितना आ गया, इक्कीस आ गया, सोचने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है ना। लेकिन अब दोस्तों क्वेश्चंस को हम लोग बहुत ही बढ़िया और बारीकी से सीखने वाले हैं। भाई रैंकिंग के प्रश्न जरूरी नहीं है कि आपके हमेशा नंबर से रिलेटेड हो गए, ये भी रैंकिंग के प्रश्न होते हैं कि वो उससे छोटा है, वो उससे नाटा है, उसका वजन इतना है, उसका वजन कम है, उसका वजन ज्यादा है। तो इन प्रश्नों को भी देखेंगे अब आप, है ना, इन प्रश्नों को भी देखेंगे आराम से और सोच समझ के। देखिएगा इधर, एल एन से लंबा है, एल किससे लंबा है, एन से लंबा है और एम से छोटा है। एल एन से लंबा है, एम से छोटा है। एम और ओ ए की ऊंचाई के हैं भाई साहब, एम और ओ ए की ऊंचाई के हैं, बहुत समझ के और आराम से। एम और ओ ए की ऊंचाई के। एल पी से छोटा है, देखो क्या बोला उसने, एल पी से छोटा है जो एम से छोटा है, एल पी से छोटा है जो एम से छोटा है, तो एम से छोटा कौन है, पी। जब तीन लोग देता है और कनेक्टिविटी में जो दिया हो तो तीसरे वाले व्यक्ति की बात किसके लिए कही जाती है, तुरंत पहले वाले। पी एम से छोटा है, पी किससे छोटा है भाई साहब, एम से छोटा है और एम बराबर है ओ के, ये दोनों एक।
और ये पीछे और ये एन। अब भाई साहब यहां पर देखो आप रैंक दे रहे हो, अब अब मजा आएगा। देसी घी का असली मजा ही यहां है। यूं समझ लो इस प्रश्न के अंदर जिनको लगता है ना कि वो सूरमा है, तीस मार्का है और उनको सब कुछ आता है, तो इस क्वेश्चन में उनके भी नंबर कट सकते हैं। उसने पूछा तीसरा सबसे लंबा कौन है। उसने क्या बोला? तीसरा सबसे लंबा कौन है। अब आपको लगेगा ये वन, ये टू, ये थ्री। आपको लगेगा ये वन, ये टू, ये थ्री, और आप आंसर दोगे एल। और भाई साहब ये क्वेश्चन हो गया तुम्हारा रॉन्ग, ये हो गया तुम्हारा क्वेश्चन रॉन्ग। जब आप लंबाई के क्रम निकालोगे, है ना, जब आप रैंक के क्रम भी निकालते हो, मान लो किसी बच्चे के नब्बे, दो बच्चे ऐसे हैं जिनके नब्बे नब्बे नंबर आए, तो उनको आप क्या दे देते हो? रैंक वन दे देते हो भाई साहब। लेकिन ऐसा थोड़ी है कि जो तीसरा बच्चा है उसके अगर अट्ठासी नंबर आए हैं तो फिर उसको आप सेकंड रैंक देते हो। आंखें खोल के याद है या नहीं याद है? रैंकिंग देना तो आती है ना। मान लो दो बच्चे ऐसे हैं जिनके नब्बे नब्बे मार्क्स हैं, नाइन्टी नाइन्टी मार्क्स हैं, उसको आपने रैंक वन दे दी, तो इसको आप रैंक टू थोड़ी देते हो, टू रैंक को आप छोड़ देते हो बीच में, क्योंकि स्टार्टिंग की दो पोजीशंस तो इनके लिए रिजर्व हो गई, भले से इनके मार्क्स वन है पर मतलब सेम है तो इनको वन दे दिया, पर आप टू आप किसी को नहीं दोगे क्योंकि दो लोग तो वही है ना। तो आप इसको जब नंबर देते हो ना तो इसको तीन नंबर देते हो रैंक में, इसको नंबर क्या देते हो? तीन। इसके बाद में अगर मान लो कोई 86 मार्क्स लेके आए तो उसकी रैंक ऐसी चलेगी फोर। लेकिन फिर से अगर किसी और बच्चे की भी 86 होगी तो भाई साहब फोर नंबर, देखो यहां पर आप इस तरीके से देखना, एक दो तीस, अब चौथे नंबर पे ये दोनों हैं, अब आप पांचवे को ड्रॉप कर देते हो, इसके बाद इसके बाद रैंक पांच को ड्रॉप कर दोगे। अब मान लो किसी के 85 नंबर है ना, तो फिर उसको रैंक क्या दी जाती है? सिक्स रैंक दी जाती है, क्योंकि जब काउंटिंग होती है तो नंबरिंग काउंट होती है, one two three four five six, हैं तो छह लोग, हैं तो छह लोग, पर चौथी रैंक पे ये दो लोग हैं, पहली रैंक पर ये दो लोग हैं, इस तरीके से रैंक चलती है। तो अगर इन दोनों को, ये दोनों टॉप पर हैं तो इनको देंगे हम पहली रैंक। अब उसके बाद पहली रैंक दे दी तो दूसरा वाला छोड़ देंगे भाई साहब, दूसरा वाला छोड़ देंगे क्योंकि दूसरे वाले का निर्धारण नहीं हुआ। ये तीसरे पे आएगा, ये चौथे पे आएगा। तो पी की रैंक जब आप काउंट करोगे दोस्तों, ढंग से देख लेना यहाँ पर, ठीक है, तो पी की रैंक उसने बोला तीसरा सबसे लंबा कौन है, तो फिर यहां पर कौन आएगा? पी आएगा। एल मत कर देना, गलती से एल मत कर देना, नोट कर लेना भाई सब। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। पी फॉर पिज्जा, <laughs> <laughs> ठीक है भाई साहब, बहुत अच्छी बात है। अगर आप, क्योंकि आप पढ़ रहे हो अभी यहाँ पर रैंकिंग, रैंकिंग क्रम देना सीख रहे हो आप नंबरिंग देके, तो ये मत सोचो आपकी क्लास की रैंक हो सकती है, पंक्ति में रैंक हो सकती है। मैं कह रहा हूं ना, बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे कंसेप्ट हैं जो आपको reasoning के अंदर उलझा सकते हैं अगर आपने डिटेल में उनका एक्सपेंशन नहीं किया है, अगर आपने डिटेल में उन चीजों को नहीं पढ़ा है। और मैं आपको यहाँ पर पूरा पढ़ाने वाला हूं एक एक चीज को, जहां पर भी आपको लगता है ना कि यहाँ पर नंबर कटने की गुंजाइश है, भाई साहब इस क्लास के बारे में बता दो और इस क्लास को ज्वाइन कर लो। समझ में आ रहा है? ओवर कॉन्फिडेंट मत हो बस। चलो अब ये प्रश्न देखना, सोल्व करेंगे आप लोग। छह मित्र हैं और प्रत्येक को परीक्षा में अलग अलग भिन्न भिन्न अंक मिलते हैं। Q को R और M से अधिक अंक मिलते हैं, साइड में बना लो। Q को R और M से अधिक अंक मिलते हैं, पर R और M में किसको ज्यादा मिलते हैं ये नहीं पता, ठीक है। O को R से अधिक अंक मिलते हैं लेकिन P से कम अंक मिलते हैं, तो इसको भी बना लो। O को R से अधिक अंक मिलते हैं लेकिन P से कम अंक मिलते हैं, इसको भी बना लिया। M के अंक विषम संख्या में नहीं है, ठीक है भाई साहब, M के अंक विषम संख्या में नहीं है। P को विषम संख्या में अंक मिलते हैं, बहुत अच्छी बात है। Q को, सॉरी, P को Q से अधिक अंक मिलते हैं और सर्वाधिक अंक नहीं मिलते हैं, लेकिन उसने बोला है P को Q से तो अधिक अंक मिलते हैं लेकिन सर्वाधिक नहीं है। P को Q से अधिक में अंक मिलते हैं लेकिन सर्वाधिक नहीं है, सर्वाधिक तो अभी भी कोई और ही है। O को Q से कम अंक नहीं मिलते हैं, O को Q से कम अंक नहीं मिलते हैं, अर्थात अर्थात O को Q से अधिक अंक मिलते हैं। O को Q से कम अंक नहीं मिलते हैं, अर्थात O को Q से अधिक अंक मिलते हैं। जिस व्यक्ति के न्यूनतम अंक हैं उसके 29 अंक प्राप्त होते हैं, ठीक है भाई साहब, और तथा जिसके सर्वाधिक अंक हैं उसके 80 अंक प्राप्त होते हैं। मित्र कितने हैं? छह मित्र हैं। मित्र कितने हैं? छह मित्र हैं। मैं यहां बना लेता हूं दोस्तों, छह मित्र हैं, मैं यहां बना लेता हूं इस जगह पर, थोड़ा आसानी रहेगी चीजों को बनाने के लिए। तीन और तीन छह। जिसको सबसे कम अंक मिले हैं उसको 29 मार्क्स मिले हैं, जिसको सर्वाधिक अंक मिले हैं उसको 80 मार्क्स मिले हैं, उसने खुद ने बोल दिया। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, जिसको सर्वाधिक अंक मिले हैं उसको 80 अंक मिले हैं, जिसको न्यूनतम अंक मिले हैं उसको 29 मार्क्स मिले। अब यहां से चीजें स्टार्ट होंगी इस जगह से। P, ऐसा लग रहा है P को P के O से ज्यादा है जब, और फिर यहां पे O के Q से ज्यादा है। R और M में भी देख लेते हैं, तो देखना इधर, तो भाई साहब P सर्वाधिक तो नहीं था, उसने बोला था कि P सर्वाधिक नहीं है, तो P के पहले वाला स्थान खाली छोड़ दिया। P को, P को देखो, P को Q से अधिक मिले हैं, P को O से अधिक मिले हैं, परंतु O को Q से अधिक मिले हैं, तो P के बाद आपका O आएगा और फिर आएगा Q। अब बात ही आती है R और M की, तो उसने साफ साफ बोला था M के अंक विषम संख्या में नहीं है। ध्यान से देखो, M के अंक विषम संख्या में नहीं है, विषम संख्या में नहीं है यानी M last में नहीं आएगा, M यहां आएगा और यहां पर आएगा R। और ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो अभी तक नहीं आया? N अभी तक नहीं आया, तो इस जगह आ जाएगा N। ये आपका अरेंजमेंट हो गया, ये आपका क्या होगा, अरेंजमेंट हो गया। तो उसका क्वेश्चन ये था किसके न्यूनतम अंक हैं, किसके न्यूनतम अंक हैं, फटाफट से बता दो। आर के न्यूनतम अंक हैं, एक बच्चा बोल रहा है एन के हैं, आंखें खोल के आपने पढ़ा नहीं, यहां पे उसने साफ साफ बोला है कि भाई साहब ये देखिए P को Q से अधिक अंक मिलते हैं और सर्वाधिक अंक प्राप्त नहीं होते हैं, तो और के बाद वाला सेंटेंस किसके लिए कहा जाएगा, P के लिए, है ना, P के लिए कहा जाएगा। अगला प्रश्न, यदि Q को 60 अंक प्राप्त करता है तो O के अंक कितने हो सकते हैं? यदि Q 60 marks मिलते हैं अगर इसको, तो O के मार्क्स क्या होंगे? 80 से कम और 60 से ज्यादा, 80 से कम और 60 से ज्यादा। 80 से तो कम होने चाहिए थे परंतु 60 से ज्यादा, है ना, तो इसका मतलब उसके 68 मार्क्स हो सकते हैं। ओ के मार्क्स कितने हो सकते हैं? 68, 60 से ज्यादा 80 से कम। तो आराम से हो गया प्रश्न, मजा आ गया। तो इस तरीके के प्रश्न आते हैं भाई साहब, इस तरीके के प्रश्न आते हैं। चलिए नेक्स्ट अगला प्रश्न आप लोगों के सामने, टू फास्ट। रमेश सतीश से अमीर है लेकिन जया रमेश से कम अमीर है। रमेश सतीश से अमीर है, किससे? सतीश से। रमेश सतीश से अमीर है लेकिन जया रमेश से कम अमीर है।
जया रमेश से कम अमीर है। राम जया से कम अमीर है लेकिन सतीश से अधिक अमीर है। राम जया से कम अमीर है लेकिन सतीश से अधिक अमीर है ना। राम जया से कम अमीर है लेकिन सतीश से अधिक अमीर है, किंतु रमेश जितना अमीर नहीं है, यानी राम रमेश जितना अमीर नहीं है भाई साहब, ये तो आ गया। फिर आगे रमेश नवीन से कम अमीर है। रमेश के लिए बोल दिया कि रमेश नवीन से कम अमीर है, तो सबसे अधिक अमीर कौन है? खत्म हो गई पिक्चर। सबसे अधिक अमीर कौन हो गया? नवीन। नवीन कौन हो गया? सबसे अधिक अमीर हो गया। चलिए नेक्स्ट, सात व्यक्तियों की ऊंचाई अलग अलग है, बनाइए फटाफट से, बनाओ फटाफट से। एम क्यू से लंबा है और एल से ठीक छोटा है, क्यू सबसे छोटा व्यक्ति नहीं है और एन केवल दो व्यक्तियों से छोटा है। एन केवल दो व्यक्तियों से छोटा है अर्थात बाकी सबसे बड़ा है। एक दो तीन चार पांच छह और एक ये सात, ठीक है, यहां से देखना, सात व्यक्तियों की अलग अलग ऊंचाई है। एम क्यू से ठीक लंबा है और एल से ठीक छोटा है। क्यू सबसे छोटा व्यक्ति नहीं है। अगर क्यू सबसे छोटा व्यक्ति नहीं है और इन तीनों को बिठाना है तो भाई साहब ये यहीं आएंगे ना, थोड़ा दिमाग लगाओ। क्यू सबसे छोटा नहीं है और इन तीनों को भी बिठाना है तो ये तीनों यहां बिठा दी। एन केवल दो व्यक्तियों से छोटा है, पी आर से लंबा है और ओ से छोटा है। पी आर से लंबा है लेकिन ओ से छोटा है, तो ये बनेगा फिर पी आर से लंबा है लेकिन ओ से छोटा है, ये बन गया। तो कौन सबसे छोटा व्यक्ति है? कौन सबसे छोटा व्यक्ति है? ये अरेंजमेंट हो गया आपका। कौन सबसे छोटा व्यक्ति है भाई साहब? आर सबसे छोटा व्यक्ति। चलिएगा नेक्स्ट, अगला प्रश्न आप लोगों के सामने। लड़कों की किसी पंक्ति में सुरेश का स्थान बाएं से सातवां है भाई साहब। लड़कों की एक पंक्ति है, सुरेश का स्थान दे रखा है, सुरेश का स्थान बाएं से सात और रोहित का स्थान दाएं से बारह है। यदि वे दोनों स्थान आपस में बदल लेते हैं तो सुरेश का स्थान बाएं से, तो सुरेश का स्थान बाएं से बाईस हो जाता है। दोस्तों एक चीज याद रख लेना, डायरेक्टली शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं। इसकी शॉर्ट ट्रिक ये कहती है कि जिस व्यक्ति की न्यू पोजीशन दी है, जिस व्यक्ति की न्यू पोजीशन दी है, मान लीजिए फर्स्ट पर्सन की न्यू पोजीशन दी है, किसी पर्सन की जो न्यू पोजीशन दे रखी है उसमें अनादर पर्सन की पोजीशन ऐड करके माइनस वन कर दो, ठीक है। न्यू पोजीशन जिस पर्सन की दे रखी है, जिस पर्सन की न्यू पोजीशन दे रखी है उसमें ओल्ड पोजीशन ऐड कर दो अनादर पर्सन की, सेकंड पर्सन की ओल्ड पोजीशन ऐड कर दो और उसमें से माइनस वन कर दो, खत्म। न्यू पोजीशन किसकी दी है फटाफट से देख लो, सुरेश की न्यू पोजीशन दी है कितनी, बाईस। तो दूसरा वाला व्यक्ति कौन हो गया फिर, रोहित। रोहित का स्थान कितना दे रखा था, दूसरा वाला व्यक्ति है रोहित, उसकी पोजीशन बारह ले लेंगे और माइनस वन कर दो, कितना हो जाएगा आपके पास में, चौंतीस माइनस एक तैंतीस। ये इसकी शॉर्ट ट्रिक है, चाहो तो नोट कर लो। जिस पर्सन की न्यू पोजीशन दे रखी है उसमें ओल्ड पोजीशन ऐड करके माइनस वन करोगे तो टोटल आप निकाल सकते हो। सिर्फ टोटल निकालने की यही है, टोटल आप निकाल सकते हो। मजा आया कि नहीं आया फटाफट से बता दो, आपको बार बार चेक करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ऐसा एक और प्रश्न हो तो शॉर्ट ट्रिक से करके बता दूं आपको एक बार। ऐसा प्रश्न और है या नहीं है, कोई बात नहीं, इसको करते हैं अपन, ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए इस प्रश्न को देखिए। उनतालीस छात्रों की एक कक्षा में रवि का क्रमांक सुमित से सातवां सात स्थान आगे। अब देखो ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस चीज को समझने की कोशिश करना। भाई साहब उनतालीस छात्र हैं, स्टूडेंट कितने, उनतालीस। अब इसमें कहीं ना कहीं रवि बैठा हुआ है। कौन बैठा है, रवि। रवि का क्रमांक सुमित से सात, इस रवि का क्रमांक जो भी हो, पर भाई साहब रवि का क्रमांक सुमित से सात स्थान आगे। अब एक बात बताओ, आगे का मतलब क्या होगा, अच्छा होगा ना, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। आप मुझे एक बात बताओ, छोटी सी बात बताओ, रवि का क्रमांक अगर सुमित से आगे है यानी पहले है ना, मान लो सुमित की रैंक पंद्रहवीं है या बीस मान लो, सुमित की रैंक मान लो बीस है, तो सात स्थान आगे है यानी वो तेरहवें नंबर पे होगा, पहले होगा ना, इसका मतलब बात समझ में आ रही है। लेकिन उसने बोला कि सुमित का क्रमांक अंतिम से, सुमित का क्रमांक अंतिम से सत्रह है, सुमित का क्रमांक अंतिम से कितना है, सत्रह, तो सत्रह में सात जोड़ेंगे, आप जोड़ो सीधा, सत्रह में सीधा सात जोड़ोगे तो भाई साहब रवि का रैंक क्या आया, सत्रह में सात जोड़ो जल्दी से तुरंत प्रभाव से, सत्रह में सात जोड़ोगे तो इसका रैंक कितना आएगा, सत्रह और सात आपके पास में हो गया ट्वेंटी फोर, यानी नीचे से रैंक है ट्वेंटी फोर, टॉप से निकालनी है रैंक कितनी, टॉप से रैंक निकालनी कितनी है, तो टोटल इक्वल टू होता है top plus bottom minus one.
Twenty four plus, sorry top से तो रैंक पता ही नहीं है ना हमें, तो रखो भाई साहब, टोटल है थर्टी नाइन, टॉप से रैंक निकालनी है हमें, बॉटम से रैंक कितनी है twenty four minus twenty four minus one twenty three, तो thirty nine minus twenty three equal to top, तो टॉप इक्वल टू कितना हो गया सिक्सटीन, टॉप इक्वल टू कितना आ गया सिक्सटीन हो गया। चलो इसको देखो, बीस छात्रों की कक्षा में, बीस छात्रों की कक्षा में ऊपर से अलीशा का क्रमांक पंद्रह है, टॉप से अलीशा का क्रमांक कितना है फिफ्टीन, पंद्रह है। मानव का क्रमांक अलीशा से चार स्थान ऊपर है, मानव का क्रमांक अलीशा से चार स्थान ऊपर है, मानव मानव का क्रमांक अलीशा से चार स्थान ऊपर है यानी पहले है, तो इसका मतलब क्या हुआ, यानी मानव का क्रमांक ऊपर से कितना है ग्यारह है ना, इसका मतलब यानी मानव का क्रमांक ऊपर से ग्यारह है, सॉरी मानव का क्रमांक ऊपर से ग्यारह है, तो बॉटम से मानव का क्रमांक कितना होगा, total equal to top plus bottom minus one. Total दे रखा है ट्वेंटी, टॉप से क्रमांक आ गया ग्यारह, बॉटम से क्रमांक पूछ रहा है, माइनस वन कर दिया, दस कर दिया, बीस माइनस दस इक्वल टू बॉटम, तो भाई साहब यहाँ से बॉटम से क्रमांक आ गया दस, बॉटम से क्रमांक कितना आ गया दस आ गया भाई साहब। चलिए नेक्स्ट करिए, बनाइए इस प्रश्न। किसी कतार में विजय का स्थान आगे से चौदहवा और जैक का स्थान अंतिम से सत्रहवा है। मेरी का स्थान विजय और जैक के ठीक बीच में है। यदि विजय जैक से आगे यानी पहले और कतार में 48 व्यक्ति हैं। अच्छा करताल कतार में टोटल लोग भी थे, ठीक है, बहुत बढ़िया। देखो इधर यहाँ पे क्वेश्चन कैसे बनेगा, 48 लोग उसने खुद ने दी थी कि भाई साहब 48 लोग हैं, ये डाटा दे दी। विजय ऑलरेडी आ गई है, विजय का स्थान आगे से आगे से दे रखा है 14, ठीक है, और जैक दाएं से दे रखा है 17।
मेरी के लिए बोला है कि मेरी इन दोनों के ठीक बीच में है। तो भाई साहब आपको क्वेश्चन ये आना चाहिए कि पहले तो बीच में कितने लोग हैं, ये चौदह हटाओ पहले से और ये सत्रह हटाओ, तो यानी अड़तालीस में से फोर्टीन प्लस सेवनटीन हटा देंगे, यानी अड़तालीस में से देखो फोर्टीन प्लस सेवनटीन आपने हटा दिए, थर्टी वन हटा दिए, अड़तालीस में से इकतीस हटा दिए, अड़तालीस में से इकतीस हटा दिए, बचे कितने, सत्रह लोग। अब सत्रह लोग भाई साहब बीच में हैं, कितने लोग, सत्रह लोग बीच में हैं। अब सत्रह लोग बीच में हैं तो आठ लोग इधर, आठ लोग इधर, आठ और आठ सोलह और एक ये बीच में सत्रह, सही है ना, ये हो गए सत्रह लोग बीच में बिठा दिए। तो उसने बोला है विजय और मेरी के बीच में कितने व्यक्ति, ये लो आंसर ही आ गया, विजय और मेरी, ये था विजय, विजय और मेरी के बीच में कितने लोग हैं, जल्दी से बता दो फटाफट से, ये आंसर ही आ गया। विजय और मेरी के बीच में कितने लोग हैं भाई साहब, आठ लोग, सत्रह लोग टोटल बीच में है विजय और जैक के बीच में, तो आठ इधर आठ इधर सोलह और ये बीच में ये मेरी, तो भाई साहब आठ लोग हो गए ना विजय और मेरी के बीच में कितने लोग हो गए, आठ, सही है नहीं है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखें आप लोग फटाफट से। दस लड़कियां और बीस लड़कों की एक कक्षा में जया का स्थान लड़कियों में चौथा और कक्षा में अट्ठारहवां है, तो जया का कक्षा में लड़कों के बीच कौन सा स्थान होगा? मजेदार प्रश्न है भाई साहब, ये है प्रश्न। तो दस लड़कियां और बीस लड़कों की एक कक्षा में, दस तो लड़कियां है ना और बीस बॉयज की कक्षा में टोटल हो गए तीस, टोटल दस प्लस बीस, कक्षा में टोटल लोग हो गए तीस। अब बोला क्या गया है, बोला ये गया है कि जया का स्थान, जया का स्थान लड़कियों में फोर्थ है, फीमेल में फोर्थ है भाई साहब, गर्ल्स में ऊपर से अगर देखें तो गर्ल्स में फोर्थ है, ठीक है, और क्लास में है, क्लास में है एटीन्थ। जया का स्थान देखना इधर, जया का स्थान लड़कियों में चौथा और कक्षा में है अठारहवां, तो जया का कक्षा में लड़कों के बीच क्या स्थान होगा? कोई विद्वान प्राणी ही इसको कर सकता है भाई साहब।
लोग बाग सोल्व करने लग जाएंगे भाई साहब इसको, लोग बाग क्या करने लग जाएंगे, सोल्व करने लग जाएंगे इस क्वेश्चन को। अरे जया जब लड़की है और उसका लड़, लड़कियों में स्थान दे रखा है तो लड़कों में क्यों ज्ञात करेंगे, लड़का थोड़ी है वो। यही तो आप गलती करते हो, यही तो हम सोच नहीं पाते हैं। पहले भी करवाया हुआ है ऐसा प्रश्न। लोगों को लगता है कि भाई साहब हम इसको सोल्व कर लें, पर आंखें खोल के तो देखो, जब जया का स्थान लड़कियों में दे रखा है कि जया एक लड़की है, लड़की है, लड़की में फोर्थ है और ऊपर से अठारह है, तो आप फिर जया का लड़कों के बीच कौन सा स्थान है ये कैसे ज्ञात करोगे, क्यों ज्ञात करोगे? बहुत सारे लोग इसका आंसर चौदह ज्ञात कर लेंगे, पंद्रह ज्ञात कर लेंगे, सोलह ज्ञात कर लेंगे भाई साहब, ठीक है। लेकिन आंखें खोल के देख लेना, ऑप्शन में क्या दे रखा है, सी एन डी, वो इसीलिए दिया हुआ है, इसीलिए दिया हुआ है, ज्ञात नहीं कर पाएंगे लड़कों में स्थान। जब जया है ही लड़की तो लड़कों में क्यों ज्ञात करोगे, कैसे ज्ञात कर लोगे? <laughs> बहुत बढ़िया भाई साहब, जो शूरवीर है ना योगेश योगेंद्र जैसे, वही ज्ञात कर सकते हैं। उन, उनका तो भाई साहब भगवान ही मालिक है, है ना। अभी भी नहीं समझ पाए, अभी भी कह रहा है ज्ञात कर लेंगे लड़कों में, लड़की है तो लड़कों में ज्ञात कर लेगा उसको। फिर योगेंद्र भाई आप अपने आप को किस में गिनोगे, हैं? अगर लड़की हो तो लड़कियों में गिनोगे, लड़के हो तो लड़कों में गिनोगे। ऐसा थोड़ी है कि लड़के हो और आप लड़कियों में स्थान निकालोगे अपना, नहीं निकालोगे ना। कॉमन सेंस रखो ना भाई, हाँ, जीवन में रियल लाइफ से रिलेट करके देखो ना इसको। चलो देखो इधर, इसीलिए कह रहा हूं कि चीजें आपको सिखाऊंगा मैं, बढ़िया सिखाऊंगा, आपकी सोच डेवलप करनी बहुत जरूरी है। अब इधर देखो, चालीस बच्चों की एक कतार में मोहन का स्थान दाईं ओर से पंद्रह है, मोहन और रोहन के बीच में दस बच्चे हैं, कतार में बाईं ओर से रोहन का स्थान पूछ रहा है। भाई साहब बताओ यार, क्या गजब का प्रश्न है। इधर देखना अब मजा आएगा इस प्रश्न में। चालीस लड़कों की कतार है, ध्यान से देख लेना, डाटा इन एडुकेट भी दे रखा है ना, इस ऑप्शन पे भी ध्यान देना। चालीस लड़कों की कतार में मोहन का स्थान, ये रहा मोहन, मोहन है ना, मोहन का स्थान दाईं ओर से पंद्रह, सॉरी मोहन का, हाँ मोहन का स्थान दाईं ओर से है पंद्रह, पंद्रह है। मोहन और रोहन के बीच में दस बच्चे हैं। अब भाई साहब मोहन और रोहन के बीच में अगर दस बच्चे हैं तो हमें क्या पता दस बच्चे इधर हैं, हैं या फिर मोहन और रोहन के बीच में दस बच्चे इधर हैं, ये कैसे पता चले, ये कहां दिया? और वो बोल रहा है कि कतार में बाईं ओर से रोहन का स्थान बताओ, तो रोहन का स्थान ये वाला निकालना है तुम्हें या रोहन का स्थान ये वाला निकालना है, कैसे निकालोगे भाई साहब? क्योंकि पंद्रह लोग हैं तो दस लोग यहां भी बिठा सकते हो, दस लोग यहां भी बिठा सकते हो, इधर भी लोग हैं, तो हमें क्या पता कि रोहन की ये पोजीशन चाहिए कि ये पोजीशन चाहिए। तो अगर आपके सामने भले से ऑप्शन राइट दे रखा हो पर ये ऑप्शन दे रखे हो ना डाटा इनएडुकेट, आंकड़े अपर्याप्त हैं, हिंदी में क्या बोलेंगे इसको, आंकड़े अपर्याप्त हैं, आंकड़े अपर्याप्त हैं, तो हमारा आंसर किस पर चला जाएगा, डी ऑप्शन पर चला जाएगा, आंकड़े अपर्याप्त हैं। मजा आया कि नहीं आया? फटाफट से थम्स अप कर दो भाई साहब, सभी लोग थम्स अप कर देंगे जबरदस्त तरीके से। मैंने कहा ना कि मजा तो भाई साहब जो अंत तक बना रहता है उसी को आता है, क्योंकि सिलेक्शन तो वही लेके जाता है ना जो अंत तक बना रहता है। बीच में छोड़ने वालों ने भी कभी सिलेक्शन लिए हैं क्या? कभी नहीं लिए भाई साहब, ठीक है। तो इसीलिए मेहनत करनी है, पूरी करनी है, बढ़िया तरीके से करनी है, एकदम मजा आ जाएगा। अब फटाफट से भाई साहब इस प्रश्न को कर लो। P Q R S T वजन के घटते क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। पी ऊपर से तीसरे स्थान पर है, ठीक है। आर टी और पी के बीच में, जबकि टी शीर्ष पर नहीं है, ठीक है। उसने बोला है पी ऊपर से तीसरे स्थान पर है, तीसरे स्थान पर, ठीक है। आर टी और पी के बीच में है, आर जो है वो टी और पी के बीच में, टी शीर्ष पर नहीं है, टी शीर्ष पर नहीं है तो ये बनेगा आर टी और पी। तो सबसे ऊपर कौन है? सबसे ऊपर क्या पता हमें कौन है भाई साहब? हमें सबसे ऊपर का कैसे पता होगा? क्यू हो सकता है, एस हो सकता है, एस हो सकता है, क्यू हो सकता है। सबसे ऊपर कौन है हमें क्या पता? इनकी पोजीशन क्लियर हो गई कि टी शीर्ष पर नहीं है तो टी यहाँ आएगा। लेकिन अब यहाँ पर हमें क्या पता क्यू और एस में क्या पता, तो कैन नॉट बी डिटरमाइन आपका आंसर क्या बनेगा? कैन नॉट बी डिटरमाइन, हम निर्धारित नहीं कर सकते कि भाई साहब कौन होगा, ठीक है।
दो तीन, तीन क्वेश्चन आपके होमवर्क में, इन सभी के जवाब चाहिए मुझे। मुझे इन सभी के जवाब कमेंट बॉक्स में चाहिए और सभी बच्चे ये भी बताएंगे कि क्लास आपको कैसी लगी। इन तीनों क्वेश्चनों के आंसर आप खुद स्वयं चेक कर लें, लास्ट में ऑप्शन भी दे रखे हैं मैंने, ताकि आप लोगों के लिए एक प्रॉपर नोट्स भी बनते चले जाएंगे। पीडीएफ जब आप डाउनलोड कर लोगे बढ़िया तरीके से, कल की पीडीएफ और आज की पीडीएफ दोनों आपकी पिन करवा दी जाएगी, क्योंकि कल तो थ्योरी पढ़ी थी हम लोगों ने, तो उससे रिलेटेड आप नोट्स चाहो तो बना सकते हो, और नहीं तो ये क्वेश्चंस हैं। 12 बजे अभी हम जब हम मिलेंगे तो धमाकेदार प्रश्न क्या करेंगे। अब देखो आपने चैप्टर तो सीख लिया है, अब चैप्टर आपने सीख लिया है तो दोपहर 12 बजे आप क्या करोगे, अब प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस कर लो 20 साल के, फिर ये चैप्टर कहीं नहीं हिलने वाला। 20 साल में जितने भी प्रश्न आए हैं ना group d में, जितने भी group d में प्रश्न आए हैं, जितने भी ntpc cbt 2 में प्रश्न आए हैं, है ना, उन सभी प्रश्नों को कर लो बस एक बार। अभी 12 बजे क्लास होगी, उसमें आप कर लेना Unacademy पर। वैसे बारह बजकर पंद्रह मिनट पे आज वो क्लास है, ठीक है, तो बारह बजकर पंद्रह मिनट पे हम लोग मिलेंगे और बढ़िया तरीके से 20 साल के सारे क्वेश्चंस कर लेंगे, तो फिर इस चैप्टर को देखने की जरूरत नहीं। कल पढ़ेंगे ब्लड रिलेशन, सुबह आती ही सबसे पहले ब्लड रिलेशन वाला टॉपिक पढ़ेंगे, तो भाई साहब ध्यान रख लेना, ब्लड रिलेशन वाला टॉपिक पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। लॉजिकल reasoning हमने स्टार्ट करी दी है, आपको पता है, बेहतरीन क्लास थी भाई साहब, बेहतरीन लॉजिकल reasoning इतनी शानदार तरीके से पढ़ाऊंगा, जितने भी 8-9 नंबर जितने भी क्वेश्चंस आएंगे ना, group d हो चाहे ntpc हो, फोड़ देंगे अपन। ये Unacademy पर है, कल होने वाला है यहां पर ब्लड रिलेशन, ठीक है, blood relation, blood relation topic हम पढ़ेंगे और उसी के क्वेश्चंस फिर हम करेंगे ब्लड रिलेशन के ही 12 बजे वाली क्लास में। 4 बजे Unacademy यूट्यूब पर अपना मॉक टेस्ट, कल आखिरी मॉक टेस्ट होगा, और साथ ही साथ पेड Batch अपना Unacademy पर और रात को क्लास Unacademy पर ये होती है। ये तो अपना डेली शेड्यूल है। अब बात करते हैं मुद्दे वाली। मुद्दे वाली बात क्या कहती है भाई साहब, ये समझ लो फटाफट से, ठीक है। मुद्दे वाली बात ये कहती है कि आपको क्लासेस का शेड्यूल पता होना चाहिए आज का, ठीक है। फोर्टीन और फिफ्टींथ दिसंबर, कल का दिन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज की अभी तक की जो क्लासेस हैं वो तो निकले, आप अभी 12 बजे मुझे मिलोगे, फिर आप मिलोगे 5 बजे, यहां पर आप करोगे 20 साल के पेपर्स, 20 इयर्स क्वेश्चंस, 20 ईयर रैंकिंग के क्वेश्चन जितने भी आए हैं, जितने भी प्रश्न आए हैं ना, जैसे भी आए हैं, इजी हार्ड सब आप यहाँ करने वाले हो। जो लैंग्वेज की प्रॉब्लम है वो भी दूर। यहाँ पर आप सिलोज्म टॉपिक, रात को नौ बजे वाली क्लास है ही सरी, फिफ्टी क्वेश्चंस की स्पीडी टेस्ट, ठीक है ना। तो ये तो भाई साहब, और कल Unacademy का बता रहा हूं मैं, Unacademy लर्निंग ऐप, ध्यान से शेड्यूल देख लें एक बार दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आठ ए एम सुबह एट ए एम पे तो लॉजिकल reasoning है ना, लॉजिकल reasoning कर रहे हैं आप, बहुत सारे बच्चों को पता नहीं चलता। बारह बजे आप ब्लड रिलेशन करेंगे, क्योंकि इसमें आपको सबसे ज़्यादा दिक्कत है। मैंने कहा था ये सारे टॉपिक्स जो हैं मैं आपके एकदम क्लियर कर दूंगा। दो बजे आप लोग इनपुट आउटपुट करेंगे भाई साहब, है ना, इसको हल्के में बिल्कुल मत लेना, सीख लेना। अगर मान लो क्वेश्चन फंस गया तो फिर दिक्कत हो जाएगी। और फाइव पी एम पे सिलोज्म और नाइन पी एम पे आप लोग जानते ही हैं मॉक टेस्ट। तो ये अपना कल का शेड्यूल रहने वाला है स्पेशल क्लासेस का, ठीक है। आठ बजे लॉजिकल reasoning, फिर बारह बजे ब्लड रिलेशन के प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस, दो बजे आपके इनपुट आउटपुट के क्वेश्चन है पंद्रह दिसंबर, और पाँच बजे सिलोज्म वाला टॉपिक जिसके सौ क्वेश्चंस हम लोग करेंगे। सौ क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में दूंगा। आज भी क्लास है, कंसेप्ट पढ़ेंगे, पॉसिबिलिटी वाले केस, आइदर और वाले केस, कौन सा केस हट गया, कौन सा लग गया, कौन से नए रूल्स आए हैं, वो सारे आज पाँच बजे वाली क्लास में होंगे, ठीक है। और कल भी होंगे, और नौ बजे मॉक टेस्ट। तो ये शेड्यूल अपना रहने वाला, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लें चाहे तो आप, एक बार स्क्रीनशॉट ले लें आप फटाफट से, एक बार स्क्रीनशॉट ले लें चाहे तो आप। चैट बॉक्स में पिन किया हुआ है गाइस, है ना, टेलीग्राम का लिंक भी पिन किया हुआ है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें फटाफट से, एक बार जल्दी से ले लेंगे। अरे भाई एक दिन तो दे ही सकते हैं ना यार, पंद्रह तारीख एक दिन नहीं दे सकते अपना कि ये टॉपिक अपने क्लियर हो जाए अच्छे से, फिर पढ़ लेना आराम से, बाकी चीज़ें भी। क्या दिक्कत है भाई, कुछ कॉमन सेंस भी रखा करो। कितनी इंपॉर्टेंट क्लास है यार, आप लोगों के लिए ले रहा हूँ ताकि आप लोग फिर आराम से फ्री होके जो भी बाकी के दिन है उसमें एक प्रॉपर शेड्यूल बना लो। अभी आप जिनमें दिक्कत है उनको पढ़ लो फटाफट से, ठीक है। और जो भी बच्चा ज्वाइन करना चाहता है बिल्कुल बेसिक से, मतलब आप चाहते हो कि मैं यार आगे आने वाले सीईटी एग्जाम की तैयारी करूं, मैं यूपी कांस्टेबल की तैयारी करूं, है ना, या फिर मैं एमपीएसआई की तैयारी करूं, वेस्ट बंगाल एसआई की करूं, राजस्थान पुलिस की तैयारी करूं, तो उन सब की तैयारी आप दीपू टेन कोड लगाकर टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ Unacademy पर कर सकते हैं। सबसे पहला काम, चाहे प्लस क्लास हो या फ्री क्लास हो, आपको क्लास के नोटिफिकेशन तभी मिलेंगे जब आप फॉलो कर लेंगे। Unacademy पर फॉलो जरूर कर लें, लिखा हुआ आ जाएगा फॉलोइंग, फॉलोइंग लिखा हुआ आ जाएगा। और फिर उसके बाद में थर्ड स्टेप में आप लोगों को क्या करना है, सी ऑल पर क्लिक करना है। सी ऑल पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास में जो कोर्स ओपन होगा तो आप गेट सब्सक्रिप्शन पर जाएंगे।
आप जैसे ही गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास में इस तरीके की विंडो ओपन होगी। विंडो ओपन होगी और नीचे देखो यहाँ पे लिखा हुआ आएगा add a referral code. Add a referral code में दोस्तों आप लोगों को पेस्ट करना है दीपू टेन, है ना, दीपू टेन कोड लगाना है आपको। आप जैसे ही दीपू टेन कोड लगा के अप्लाई करेंगे लिखा हुआ आ जाएगा अवेसम दीपू टेन कोड अप्लाइड, ठीक है, दीपू टेन कोड अप्लाइड लिखा हुआ आ गया। अब बढ़िया तरीके से आप लोग मजे करिए, पेमेंट कर लीजिए और फिर उसके बाद में आप सभी क्लासेस का आनंद लीजिए, सभी क्लासेस मिलेंगी। पंद्रह तारीख से वर्बल नॉन वर्बल लॉजिकल का नया बैच चालू हो रहा है, साथ ही साथ maths reasoning GK GS English सभी की क्लासेस आपको मिलने वाली, ठीक है भाई साहब। तो बस बढ़िया तरीके से कर लो ज्वाइन, है ना। और एक चीज याद रखो हमेशा, जब भी पढ़ाई करने बैठे तो ये सोचें कि आखिरी बार पढ़, जब भी पढ़ाई करने बैठे तो ये सोचें कि आखिरी बार पढ़ रहा हूं, कल मेरा एग्जाम है। यकीनन इस सोच के साथ की गई तैयारी एक अलग लेवल की होगी और आप बड़े से बड़े एग्जाम आसानी से पार कर लेंगे, बड़े से बड़े एग्जाम आसानी से पार कर लेंगे। बस ये सोचो कि आखिरी बार पढ़ रहा हूं, कल मेरा एग्जाम है, फिर देखो आप तैयारी कैसे होती है। बात समझ में आ गई? टेलीग्राम ग्रुप चैट बॉक्स में पिन कर दिया है, वहां से आप लोग डाउनलोड कर लो, मतलब लिंक पे क्लिक कर लो। और ये कुछ बेहतरीन सेशंस मैंने लिए हैं, इनको Unacademy पर, सॉरी यूट्यूब पर देख लेना, है ना। क्लासिफिकेशन एनालॉजी हो गया है और इस बार भी सैटरडे, फ्राइडे सैटरडे के लिए बहुत कुछ आप लोगों के लिए सोच रखा है, तो तैयारी कर लेना भाई साहब मस्त तरीके से, ठीक है। Okay guys, thank you so much. ये शेड्यूल एक बार फिर से मैंने बता दिया है, शेड्यूल इस तरीके से रहेगा। सुबह Unacademy क्लास, यूट्यूब क्लास, फिर Unacademy क्लास, यूट्यूब क्लास, ये पेड क्लास Unacademy पे और ये special class. Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, पीडीएफ नीचे कमेंट बॉक्स में पिन कर दी जाएगी, वहां से डाउनलोड कर लेना। और आपका काम सबसे बड़ा काम, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thanks a lot, बहुत मजा आया आप लोगों के साथ में। ऐसे ही दिन बिताते रहिए, पढ़ते रहिए और मस्त तरीके से मेहनत करिए। अच्छा खाइए, अच्छे से सोइए और अच्छे से पढ़ाई करिए। Thanks a lot, bye, take care, love you all.